हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो न्यू रेसिपीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें आज हम बनाएंगे डाइट चिवडा, उसके लिए मैंने लिया है एक कप मुड़ी, कोई लोग इसे मुर्मूरा या पफ्ट राइस भी बोलते हैं, हम इसे लो से मीडियम फ्लेम में ड्राइ रोस्टी करेंगे, कोई तेल या गी नहीं डालेंगे जब ये थोड़ी कुरकुरी हो जाए तो इसे निकाल लेंगे कडाई से अब मैंने या पे लिया हाफ कप पंकिन सीट्स, इसको भी लो मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे रोस्ट करेंगे, जब ये इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे इसके बहुत ही फायदे हैं, ये बहुत प्रोटीन और वाइटेमिन्स में बहुत रिच होती है, ये क्रिस्पी होने के बाद खाने में भी बहुत अच्छा लगता है अब मैंने यहाँ पे लिया टू टेबल स्पून फ्लेक सीड्स, ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लग गया और ये पॉप अप करने लग गये, इसके मतलब हमारे फ्लेक सीड्स अच्छे से रोस्ट हो चुकी है ये कॉलस्ट्रॉल को भी बहुत कम करती है और डाइबिटिक लोगों के लिए तो फ्लेक सीड्स बहुत अच्छा होता है इसमें गुड कॉलस्ट्रॉल बहुत होता है अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कप मखाना मखाना को लोटस सीड्स भी बोलते हैं ये पोटेशियम और मैगनेशियम में बहुत रिच होता है और डाइबिटीज और हाई बीपी कंट्रोल करने में भी हल्प करता है आप इसे इस तरह रोस्ट करके इवनिंग टी टाइम स्नेक्स की तरह भी खा सकते हैं ये एक बहुत ही हल्दी ऑप्शन है मखाना अच्छे से हमारे रोस्ट हो चुके है अब यहाँ पे लेंगे एक चमज घी मैंने यहाँ पे घी यूज किया आप घी के जगा ओली वाइल भी यूज कर सकते हैं भी एक अच्छा ऑप्शन है पर घी इस गुड फॉर हेल्थ और लिये हैं चार-पांच करी पत्ते करी पत्ते को थोड़ा सा रोस्ट होने देंगे थर्ड स्पून हल्दी पाउडर वन थर्ड स्पून रेड चिली पाउडर अब हम इसमें पत्ले वाले चिडवा डालेंगे जो एकदम ही पत्ले होते हैं और जल्दी क्रिस्पी हो जाते हैं हमारे चिवड़ा एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं आप जो हमने सब ड्राई रोस्ट चीजें किये थी वो इसमें मिला देंगे और इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे मैंने यहापे हाफ कब पीनट भी लिया है मेरे पास यह पीनट पहले से ड्राई रोस्ट की हुए थे सब को अच्छे से मिक्स करेंगे अब आप लोग समझ गए होंगे कि मैं इसको ड्राई चिवड़ा क्यों बोल रहे हैं क्योंकि हमने इसमें कोई भी चीज फ्राई करके नहीं डाली है सब रोस्ट करके डाली है तो इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत बढ़ जाते हैं आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं जब वो टीवी देखते कोई ऐसे जंक फूड खाते रहते हैं तो आप ये दे दीजे अब मैंने यहाँ पे डाला हाफ कप रोस्टेट सेव ये बजार में आसानी से मिल जाती है ये खाने में जितनी टेस्टी है उतने ही इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसे डाइबिटिक पेशेंट जो थोड़े हेल्थ कॉंशेस लोग हैं वो भी इसे अराम से इंजॉय कर सकते हैं अब इसे हम लोग बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और ठंडे होने के बाद इसको एड़ टाइट कंटेनर में डाल के रखेंगे ये 10-15 दिन तक भी खराब नहीं होगी अराम से आप इसे इंजॉय कर सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको कैसा लगा एंजॉय